गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग पढ़ेंगे पाठ छ पायल का साहस। ये देखिए यहाँ पायल एक छोटी लड़की का नाम है जो बहुत ही प्यारी, हंसमुख और साहसी है। इस कहानी में हम लोग पढ़ेंगे कि पायल कैसे अपने सूझबूझ और साहस से अपना और अपने भाई का जान बचाती है तथा उसके साथ और क्या क्या हुआ। तो पायल एक दिन अपने मित्रों और भाई के साथ खेल रही थी, छुपन छुपाई का खेल। खेलते खेलते अचानक पायल का, पायल के भाई का पैर कहाँ पड़ गया? बिजली के तारों पर। वो अपने भाई को बचाने के लिए जैसे ही उस तार को हटाती है, तब तक क्या होता है कि उसका जो हाथ है वो उससे सट जाता है, चिपक जाता है और उससे ज़ोर का झटका लगता है और वो वहीं पर उसका हाथ जो है वो झुलस जाता है, जल जाता है बिजली के करंट से। जब उसे डॉक्टर के पास ले जाया जाता है तो डॉक्टर कहते हैं कि अब वो अपना काम अपने हाथों से नहीं कर पाएगी। तो उसके माता पिता बहुत उदास हो जाते हैं, लेकिन पायल अपना हिम्मत नहीं हारती है। वो अपने पिताजी को कहती है, आप उदास मत होइए, देखिए मैं अपनी ज़िंदगी अच्छी तरह से जी लूँगी, मैं फिर पैर से अपना सारा काम करूँगी। फिर हिम्मत और साहस से पायल के नकली हाथ भी लग जाते हैं। कुछ दिनों के बाद उसके स्कूल में खेल प्रतियोगिता का आयोजन होता है। पायल कहती है अपनी माँ से, माँ, मैं अब विद्यालय जाना चाहती हूँ, क्योंकि मैं अपने, मैं दौड़ प्रतियोगिता में भाग लेना चाहती हूँ, क्योंकि मेरे पैर तो सही हैं और वो तैयार होती है और विद्यालय पहुँच जाती है। विद्यालय के सभी शिक्षक, शिक्षिकाएँ, उसके मित्र, सहेलियाँ सारे, सभी लोग उसे देखकर आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि अभी तो उसे जस्ट कुछ ही दिन पहले इतना बड़ा घाव लगा है, अभी हाथ उसके ठीक ठीक तरह से ठीक भी नहीं हुए और वो विद्यालय आ गई है। लेकिन सभी बहुत खुश होते हैं और सभी उसका हिम्मत बढ़ाते हैं, सभी उसके इच्छा शक्ति और साहस की प्रशंसा करते हैं। और फिर विद्यालय में उसके लिए क्या की जा, किया जाता है, अलग से उसके लिए बैठने की व्यवस्था की जाती है। ये देखिए यहाँ पे, और वो विद्यालय में वहाँ पर नीचे बैठती है और अपने पैरों से ही लिखने का अभ्यास करती है। पैर से लिखना, फिर चित्र बनाना, वो बहुत सारे कामों को अपने पैरों से ही करने का प्रयास करती है और धीरे धीरे वो उसमें ये भी हो जाए, सफल भी होती है। फिर और हाथ देखिए यहाँ पर उसका नकली हाथ लगा हुआ है, कुछ काम कुछ काम वो अपने हाथों से करती है। तो इस तरह से वो हिम्मत नहीं हारी और अपने जीवन में सफल हुई। तो ये कहानी थी पायल की। इसके बाद हम लोग पढ़े शब्दार्थ। शब्दार्थ को हम लोगों को कॉपी में लिखना है। इसके बाद शब्दार्थ के बाद है प्रश्नोत्तर लिखित और प्रश्नोत्तर मौखिक। तो आइए पढ़ते हैं प्रश्नोत्तर लिखित और मौखिक। हम लोग सभी जानते हैं कि प्रश्न उत्तर को दो भागों में बांटा गया है, प्रश्न उत्तर मौखिक और लिखित। प्रश्न उत्तर मौखिक में है तीन प्रश्न। सबसे पहला है, पायल कैसी लड़की थी? इसका उत्तर होगा, पायल साहसी और हंसमुख लड़की थी। इसके बाद है नंबर ख, पायल ने भाई की मदद कैसे की? उत्तर होगा, पायल ने पास पड़ी लकड़ी से तार को, बिजली के तार को हटाकर पायल की मदद की। ठीक है, या ऊपर करके। फिर है नंबर ग, पायल विद्यालय क्यों जाना चाहती थी? तो इसका उत्तर होगा, विद्यालय में खेल दिवस की तैयारियाँ चल रही थी। पायल दौड़ प्रतियोगिता में भाग लेना चाहती थी। ठीक है, इसलिए वो विद्यालय जाना चाहती थी। इसके बाद है प्रश्न उत्तर लिखित। प्रश्नोत्तर लिखित का पहला प्रश्न है, पढ़ाई के साथ साथ पायल की और किसमें रुचि थी? तो उत्तर होगा, पढ़ाई के साथ साथ पायल की रुचि खेलकूद में थी। नंबर ख, पायल के माता पिता क्यों उदास हो गए? पायल के माता पिता को जब पता चला कि वह हाथों से कुछ काम नहीं कर पाएगी तो वे उदास हो गए। सभी शिक्षिकाएँ और मित्र पायल की किस बात की प्रशंसा कर रहे थे? तो उत्तर होगा इसका, सभी शिक्षिकाएँ और मित्र पायल की इच्छा शक्ति और साहस की प्रशंसा कर रहे थे। तो ये था प्रश्न उत्तर। प्रश्न उत्तर के बाद हम लोग देखते हैं भाषा से में क्या क्या कर सकते हैं। प्रश्न उत्तर के बाद है नंबर दो में सही शब्द लिखकर खाली जगह भरो। यहाँ हम लोगों को शब्द दिया ही गया है, बस वहाँ चुनकर हम लोगों को लिखना है। देखिए यहाँ पे तो खेत में बच्चे छुपन छुपाई खेल रहे थे। नंबर ख में है तार पायल के हाथों पर गिर पड़ा। नंबर ग, विद्यालय पहुंचकर पायल ने दौड़ का अभ्यास किया। फिर है नंबर घ, शिक्षिकाएँ पायल को मैदान में देखकर दंग रह गई। ठीक है, देखिए सभी शब्द यहाँ पर दिए गए हैं, आप लोग को यहाँ से चुनकर यहाँ पुस्तक में ही करना है इसे। इसके बाद है भाषा से में हम लोग करते हैं। सबसे नंबर वन में है, पहला है एक के अनेक बनाओ, यानी एक वचन से बहुवचन में बदलना है। झूला झूले, खंभा का खंभे, बच्चा बच्चे। फिर है यहाँ आवाज आवाजें, पेंसिल पेंसिलें, किताब किताबें।
एक चीज आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जब हम लोग आवाज से आवाजें करते हैं तो यहाँ बिंदु लगेगा, क्योंकि आवाज, पेंसिल, किताबें ये सभी शब्द स्त्रीलिंग के हैं, ठीक है। स्त्रीलिंग के शब्दों को जब वचन बदलते हैं तो वहां बिंदु लगेगा, ठीक है, जैसे किताब, किताबें। फिर इसके बाद नंबर दो में है अनुनासिक और अनुस्वार शब्द चुनकर लिखो। हमें अपने पाठ से ही लिखना है तो हम लोग लिखेंगे यहाँ चंद्र बिंदु। अनुनासिक को क्या कहते हैं? चंद्र बिंदु। तो इससे होगा शब्द गांव, हसमुख और माँ। इसके बाद है अनुस्वार वाले शब्द, बिंदु वाले शब्द है खंभा, दंग और प्रशंसा। इसके बाद है नंबर थ्री में इनमें कौन कौन से वर्ण जुड़े हुए हैं। बच्चों, आप लोग सभी जानते हैं कि छ, त्र, ज्ञ, श्र जो है वो संयुक्त अक्षर है, यानी दो अक्षरों से मिलकर बना है। तो जब हम लोग इसका उच्चारण करते हैं, जैसे अक्षर, अक्षर जैसे ही बोलते हैं तो पहले क्या हम लोग बोलते हैं? क और श, ठीक है। फिर हम लोग त्र का उच्चारण करेंगे, त्र, त्र को बोलते हैं क्या आता है? त और र, यानी त हलंत, हलंत का मतलब त आधा है, ठीक है। उसी तरह क श, क हलंत है तो क, इसका मतलब हुआ क आधा है, ठीक है। क हलंत श, त हलंत र। फिर है ज्ञ, ज्ञ में दो अक्षर है, ज हलंत य, ठीक है। य के नीचे हलंत नहीं होगा, सिर्फ ज में हलंत होगा। इसके बाद है श्र, श्र का उच्चारण करेंगे तो क्या, क्या होता है? श और र, तो श हलंत होगा और र। इसके बाद सही हम लोग को यहाँ पर शब्द बनाना है संयुक्त व्यंजन से। देखिए यहाँ हम लोग को शब्द दिया भी गया है, बस हम लोग को इसमें से चुनकर यहाँ लिखना है। यहाँ दो व्यंजन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, यानी संयुक्त व्यंजन है। द य संयुक्त, म म संयुक्त और स थ संयुक्त। तो द य से क्या है शब्द? विद्यालय और विद्या। उसी तरह से म म संयुक्त से हिम्मत और अम्मा, स थ संयुक्त से स्थान और स्वस्थ। इसके बाद आ जाते हैं नंबर फाइव में का, के या की लिखकर खाली जगह भरो। तो बिजली का खंभा, पायल का भाई, पायल की हिम्मत, पायल के माता पिता। फिर है नंबर छह में है रंगीन शब्दों के उल्टे अर्थ वाले शब्द चुनकर वाक्य पूरे करो। हम लोग को ऑप्शन भी दे दिया गया है, यानी शब्द यहाँ पर हम लोग को चुनकर लिखना है। और वैसे भी हम लोग जानते हैं उल्टे अर्थ वाले शब्द, आगे का उल्टे अर्थ क्या होता है? पीछे। नए का उल्टे अर्थ पुराने, और ऊपर का उल्टे अर्थ क्या होगा? नीचे।
तो आइए देखते हैं क्या होगा। क का दौड़ प्रतियोगिता में पायल आगे दौड़ रही थी और सब पीछे। आगे का उल्टा हम लोग कर दिए वहाँ पर। फिर उसी तरह ख का होगा, दीपू के पास कुछ नए और कुछ पुराने कपड़े हैं। फिर नंबर ग में चिड़िया पेड़ के ऊपर और चूहा नीचे बैठा है। तो ये यहाँ तक था भाषा से और ये पाठ यहीं सम, समाप्त हो गया। अगली कक्षा में हम लोग दूसरा पाठ पढ़ेंगे। ठीक है? तब तक के लिए धन्यवाद।